यह रेट सी की बबल री मुअओर है आज इसके अंदर हम लोग आपको बताएंगे के बबल री मुअर् स्टार्थ होने के बाद में अगर श्टार्ठ करने पे आपका हो रहा है लेकिन डोर लोक नहीं हो रहा है तो इसका सिंपल तरीका है किसके अंदर एक पार्ट है वह भी आपको बताएंगे कि कैसा चेंज करना है यह आपको चेक करना है कि पर स्टार्ट करने से एर नहीं आ रहा है और कंपरेसर के अंदर एर है तो अब आपको बताएंगे क यहां आपको चेक करना है कि रेड लाइट आ रही है या नहीं आ रही है स्टार्ट करोगे स्टार्ट करने पर यहां पर आपको सबसे पहले टेली करना है कि यहां पर रेड लाइट आ रही है यह नहीं आ रही है अगर रेड लाइट आ रही है और स्टार्ट नहीं हो रहा है तो यह पार्ट का इश्यू है यह पार्ट आपको चेंज करके बताएंगे कि कैसे ये पार्ट को चेंज करना है मशिन को आफ कर देंगे साइट से पलक निकाल देंगे अभी इसको ये पार्ट को चेंज करने के लिए यहाँ पर दो स्कुरू दिये हुए है ये स्कुरू को अभी ओपन करेंगे ये दोनों स्कुरू ओपन करेंगे यह पार्ट इसमें से easily निकल जाएगा, फिर यहां पे एक point डिया हुआ है, इसको open करेंगे, यह point को open किये, इसके बाद में यह point निकल जाएगा, इससे separate हो जाएगा, यह point ऐसा separate हो जाएगा, इस point को छोड़ देना है, इस पार्ट में से इसको change करना है, इस part को change करना, AC220 वाले part को change करना है, अबी नया part आपको दिया जाएगा, तो इस में से आपको सिफ इसका screw निकलना है, यह part को change निकलना है, वाइरिंग पूरी चेंज निकलना है, पूरी wiring परफेक्ट है, सिर्फ आपको यह point निकलना है, screw निकलने, यह point को आप ऐसको जाएगा, यह आपका damage part है, यह आपका new part है, अभी अपन new part को भी इसको open करलेंगे, अभी new part open हो गया, अब new part का सिर्फ यही part आप old section पे लगा देंगे, जहीजी pin लगा दोगे और यहांपे इसका screw लगा दोगे, यह हो गया टाइट अभी इसको चेक करेंगे कि यह पार्ट ओके है या नहीं है इसको ऐसा लगा देंगे यहां से स्कुरू कर देंगे यह लगाने के बाद इसका नीचे का पहले नड भी लगा देंगे यह नड लग गया यह पार्ट चेंज हो गया इसको एक स्कुरू लगा देंगे अभी अपने इसको चेक करेंगे अभी आपको बालो पड़ेगा यह मशिन ऩार्ट हो रही है इसमे आ क्ले है अब आटमेरिकली प्रेसर बढ़गया यह फैर्ट होmal अगर अगर आप मशीन यहां से स्टार्ट कर रहे हो और यहां पर रेड लाइट यहां पर रेड लाइट नहीं आ रही तो फिर सर्किट बोड में इशु है फिर सर्किट बोड के अंदर इशु झाल झाल झाल